नई दिल्ली में उच्चतम न्यायालय ने एनडीपीएस मामले में एक विचाराधीन कैदी को जमानत देते हुए मध्य प्रदेश सरकार के अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल विक्रमजीत बनर्जी पर तीखी टिप्पणी की है। भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली पीठ ने राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व कर रहे ASG से कहा कि आप लोग छोटे किसानों और ड्रग्स पेडलर को पकड़ते हैं, असल गुनहगारों को पकड़िए। देखिए पूरी खबर।
दरअसल शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट साबिर बनाम स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश मामले की सुनवाई चल रही थी। मामला अफीम की कथित बरामदगी का था। कुछ साल पहले कथित तौर पर साबिर के खेत से अफीम पकड़ा गया था। इस मामले में साबिर पाँच साल से जेल में बंद थे। शुक्रवार को सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली पीठ साबिर की जमानत याचिका पर सुनवाई कर रही थी। राज्य का प्रतिनिधित्व करते हुए ASG बनर्जी जमानत याचिका का विरोध कर रहे थे। हालाँकि सीजेआई की अगुवाई वाली बेंच ने कहा कि आरोपी पहले ही पाँच साल जेल में बिता चुका है और इस मामले में सजा की अधिकतम अवधि 10 साल थी। इसके अलावा इस मामले में प्रतिबंधित अफीम कथित तौर पर उसके खेत से बरामद की गई थी, वह इसे ले जाते हुए नहीं पकड़े गए थे। ASG बनर्जी ने बेंच को याद दिलाया कि साबिर पर पहले के कुछ मामलों में दोष सिद्ध हो चुका है, लेकिन पीठ ने इस तर्क को नहीं माना और कहा कि आप छोटे-छोटे ड्रग पेडलर्स को पकड़ रहे हैं, लेकिन असल अपराधियों को नहीं। उन लोगों को पकड़िए जो ड्रग सिंडिकेट चला रहे हैं। अपनी इस मौखिक टिप्पणी के साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने आरोपी साबिर को जमानत दे दी। Bureau report, voice of MP.